आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, तो हमें इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जब हमने aqueous solution of copper sulphate का electrolysis कराया between the two platinum electrodes, तो बताओ हमारे पास फाइनल प्रोडक्ट क्या होगा। हमें पता जो हमारे पास प्लेटिनम इलेक्ट्रोड्स होती हैं वो कैसी इलेक्ट्रोड्स होती हैं, हमारी इनर्ट इलेक्ट्रोड्स होती हैं। ओके, तो यहाँ क्या होगा, अगर मेरे पास aqueous solution of copper sulphate है, it means मेरे पास कौन कौन से कैटायंस प्रेजेंट है। तो यहाँ मेरे पास कैटायन प्रेजेंट है कॉपर टू पॉजिटिव और एच पॉजिटिव। एनायंस की बात करें S O four two negative and O H negative, right. तो अब देखो जब हम electrolysis की बात करते हैं, electrolysis में जैसे हमारे पास क्या होता है, electrolysis में हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं और इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने के बाद हमारे पास एक केमिकल रिएक्शन होती है, वही हमारे पास electrolysis होती है, ठीक है। ये नेगेटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज है। पॉजिटिव चार्ज हमारे पास क्या होता है, यहाँ एनोड होता है, और जो नेगेटिव चार्ज होता है वो हमारे पास क्या होता है, कैथोड होता है, राइट। यहाँ पे मेरे पास है कॉपर सल्फेट का एक्वा सॉल्यूशन। तो देखो एनोड पर क्या होती है हमारे पास, ऑक्सीडेशन। कैथोड पे हमारे पास क्या होती है, रिडक्शन होती है। तो एनोड अगर मेरे पास पॉजिटिवली चार्ज्ड है तो यहाँ पर कौन कौन से एनायंस अट्रैक्ट होंगे, नेगेटिवली चार्ज, मतलब यहाँ मेरे पास सल्फेट आएगा और हाइड्रोक्साइड आयन आएगा। और अगर हम कैथोड की बात करेंगे तो कैथोड मेरे पास होता है नेगेटिवली चार्ज, तो यहाँ अट्रैक्ट होके कौन आएगा, कॉपर टू पॉजिटिव और एच पॉजिटिव। तो यहाँ कंपटीशन होता है इसके बीच में। ओके, कॉपर टू पॉजिटिव और एच पॉजिटिव में दोनों में कंपटीशन है कि हम इनमें से कौन रिड्यूस होगा यहाँ पे, ठीक है। तो क्या होता है, जो कॉपर का जो मेरे पास रिडक्शन पोटेंशियल होता है इस रिएक्शन का वो होता है 0.34, ठीक। और H पॉजिटिव जो मेरे पास हाइड्रोजन का रिडक्शन पोटेंशियल होता है वो जीरो। तो रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा किसका है, कॉपर वाले केस का ज़्यादा। ये लिख सकते हैं E naught of copper two positive to copper is greater than E naught of H two to H positive, right. अगर इसका रिडक्शन पोटेंशियल मेरे पास ज़्यादा है तो रिड्यूस कौन होगा कैथोड पर, कॉपर टू पॉजिटिव, तो पता चल गया। अब एनोड पे देखो सल्फेट आयन प्रेजेंट और हाइड्रोक्साइड आयन है, तो यहाँ पर भी कंपटीशन होता है। अब देखो जो मेरे पास सल्फेट आयन होता है उसका जो मेरे पास ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की वैल्यू होती है वो होती है मेरे पास minus two point zero five volt, okay. और जो हाइड्रोक्साइड आयन की जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है वो है मेरे पास minus one point two two volt. अब देखा जाए तो इन दोनों में से वैल्यू ज़्यादा किसकी है? ये वाली वैल्यू ज़्यादा है हमारे पास, राइट। तो हमारे पास यहाँ में इन दोनों में से ऑक्सीडाइज कौन होगा? ओ एच नेगेटिव आयन। तो यहाँ पर ये होगा। तो जो टोटल रिएक्शन होगी हमारे पास, तो एनोड पर रिएक्शन जो होगी वो है four O H negative will give O two plus two H two O plus four electron. तो कौन सी गैस रिलीज हो रही है मेरे पास? O two gas. ठीक, अब देखते हैं कैथोड पर। तो कैथोड पर क्या रिएक्शन होगी? Copper two positive two electrons लेके मुझे देगा यहाँ से कॉपर। तो यहाँ मेरे पास क्या हो रहा है? कॉपर डिपॉजिट हो रहा है। तो ऑप्शंस देखते हैं क्या क्या है मेरे पास। फर्स्ट ऑप्शन है कि कॉपर हमारा कैथोड पर होगा और एनोड पर O2 gas release out होगी, तो ये ऑप्शन हमारे पास करेक्ट है। सेकंड में एनोड में SO2 बोला है तो ये रॉन्ग है। थर्ड में हमारे पास बोला है कि H2 gas हमारे पास कैथोड पे होगी, तो ये ऑप्शन भी रॉन्ग है। और ऑप्शन फोर हमारे पास ये वाला भी रॉन्ग है क्योंकि यहाँ बोला H2 पर कैथोड है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो option number one. I hope आपको समझ आ गया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।